स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग urdu grammar को पढ़ने वाले हैं। urdu grammar के अंतर्गत Ism alam की अलग अलग जो टाइप है, हर एक टाइप को एकदम डीपली समझेंगे, क्योंकि ये हर एक टाइप से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, स्पेशली ये फॉर क्लास 10th और 12th के लिए है। अगर इसके अलावा अगर आप किसी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आज का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है आप सभी लोगों के लिए, ठीक है ना, क्योंकि urdu grammar सभी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, सभी एग्ज़ाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो ये क्लास स्पेशली क्लास 10th और 12th वाले स्टूडेंट के लिए है। जितने भी क्लास 10th और 12th वाले विद्यार्थी हैं, बिना स्किप किए लास्ट तक कंप्लीट वीडियो को देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि जहाँ पर आप लोग वीडियो को स्किप करें वहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं बता रही हूँ, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Ism alam ki qisme के बारे में। Ism alam आप लोगों को ऑलरेडी मैं पढ़ा चुकी हूँ, इसके पहले जितना भी urdu grammar के टॉपिक पढ़ाए जा चुके हैं, अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है और नहीं पढ़ रखा है तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा प्लेलिस्ट का। आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो प्रत्येक वीडियो आप लोगों को urdu grammar का मिल जाएगा। नहीं तो आप चैनल के लोगों पर जैसे ही क्लिक करेंगे, अभी जो वीडियो प्ले आप लोग किए हैं, आप लोगों को लोगो दिख रहा होगा चैनल का, तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो चैनल का होम पेज खुल जाएगा और फिर प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे तो urdu grammar for new session 2024-25 के नाम से आप लोगों को प्लेलिस्ट मिल जाएगा। वहाँ पर भी जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो वहाँ पर भी आप लोगों को urdu grammar के जितने भी वीडियो अपलोड हुए हैं, जितना भी टॉपिक पढ़ाए गए हैं, वो हर एक वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो मेक श्योर कि आप लोगों ने इसका पहला वाला वीडियो देख लिया हो और पढ़ लिया हो। फिर भी मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ कि Ism alam किसे कहते हैं। देखिए, किसी भी इंसान का ख़ास नाम, सिर्फ इंसान के ख़ास नाम को, सिर्फ व्यक्ति, सिर्फ शख्स के ख़ास नाम को हम लोग कहते हैं Ism alam, ठीक है ना। अब Ism alam की पांच किस्में हैं, यानी कि पांच टाइप हैं, ठीक है ना, पांच प्रकार। पहला है Khitab, दूसरा है Laqab, तीसरा है Kunniyat, चौथा है Takhallus और पांचवा है Urf. ये पांचों से क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन पूछने का वही पुराना तरीका, मतलब सभी एग्जाम में तो इसी तरीके से पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से Khitab कौन है, या फिर कोई भी एक लफ्ज़ दे देगा और कहेगा कि बताइए ये इस्म की कौन सी किस्म है, ठीक है ना। और नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, एक में Khitab, दूसरे में Laqab, तीसरे में Kunniyat, चौथे में Takhallus या फिर Urf दे सकता है, ठीक है। या फिर ज़्यादातर इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से Laqab की पहचान करे या फिर मुंदरजा ज़ैल में से Takhallus कौन है बताइए। तो ये आप लोगों को बताना रहता है, नीचे चार ऑप्शन रहता है। और वैसे भी आप लोग टेंशन फ्री रहिए, ये सारा urdu grammar का टॉपिक कंप्लीट कर लेने के बाद मैं आप लोगों को urdu grammar का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करा दूंगी, ताकि आप लोगों को पता चल जाएगा कि urdu grammar से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी तो आप लोग टॉपिक पढ़ रहे हैं तो सभी टॉपिक को पढ़ लीजिए और बाद में सारा टॉपिक कंप्लीट हो जाने के बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दिया जाएगा, ठीक है ना। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए, उर्दू की तैयारी एकदम ज़बरदस्त अंदाज में आप लोगों की कराई जा रही है और सारा सिलेबस आप लोगों का समय से पहले कंप्लीट होने वाला है। बहुत जल्द लाइव क्लास भी स्टार्ट होने वाला है, क्लास ट्वेल्थ टेंथ सभी क्लास के ऑल सब्जेक्ट का लाइव क्लास स्टार्ट होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जाएगा लाइव में। तो बस आप लोगों को और कुछ नहीं करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सभी स्टूडेंट तक ये बात पहुंचा देनी है कि हाँ, Gyapan Academy यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर बहुत जल्द लाइव क्लास स्टार्ट होने वाला है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, ताकि सभी स्टूडेंट, सभी लोग जुड़ जाए और भारी संख्या में हम लोग लाइव क्लास करें और वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का करने का मज़ा ही कुछ और हो, ठीक है। तो यहाँ पर समझिए, ये पांचों टाइप हैं Ism alam की, एक एक करके अब हम लोग इसको समझते हैं। सबसे पहला टाइप है Khitab. Khitab किसे कहते हैं? आप लोग सुने होंगे, उसको पद्म श्री का Khitab मिला। इसका मतलब यहाँ पर समझिए, जैसा कि मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि Ism alam किसी भी इंसान के ख़ास नाम को कहते हैं, यानी कि इंसान का ख़ास नाम होना चाहिए। तो इसके जितने भी टाइप होंगे वो भी तो सिर्फ इंसान का ही ख़ास नाम होगा, यानी कि ये Khitab जो होता है उस इंसान को दिया जाता है जिसने कोई अच्छा काम किया हो। आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार की तरफ से आपको एक स्पेशल, एक ख़ास नाम दे दिया जाए, उसी को कहते हैं क्या? Khitab. आप कोई बढ़िया काम किए, कोई नेक काम किए, बहुत अच्छा काम किए, ठीक है, आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार ने आपको अवार्ड से सम्मानित किया, आपको एक ख़ास नाम दे दिया, ठीक है, तो उसी को क्या कहते हैं? गवर्नमेंट जो है ना, सरकार आपको एक स्पेशल नाम दे दी, उसी को कहते हैं हम लोग Khitab. तो पद्मश्री का Khitab मिलता है, आप लोग जानते होंगे। राय बहादुर ये भी एक Khitab ही है, शमसुल उलमा ये भी एक Khitab है, रुस्तम ज़मा वगैरह वगैरह, जो सरकार की तरफ से आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले में मिले नाम, उसी को क्या कहते हैं? उस ख़ास नाम को Khitab कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, दूसरा है Laqab. बस इसका अपोजिट कर दीजिए, इसमें सरकार की तरफ से मिलता है और इसमें अवाम यानी कि जनता की तरफ से मिलता है, यानी कि आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले अगर जनता आपको एक स्पेशल, एक ख़ास नाम दे दे, एक विशेष नाम दे दे, उसी को क्या कहते हैं? Laqab कहते हैं। जैसे कि बुलबुल हिंद, ये एक Laqab है क्योंकि अवाम की तरफ से ये नाम दिया गया है, ठीक है। उसी तरीके से बाबाए उर्दू, मूसा कलीमुल्लाह वगैरह वगैरह, ये सभी नाम जो है ना Laqab कहलाएंगे, ठीक है। तो I hope आप लोग ये दोनों टॉपिक, ये दोनों टाइप समझ में आ गया होगा कि Khitab और Laqab में क्या अंतर है। बस ये सरकार यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है और ये अवाम यानी कि जनता की तरफ से दी जाती है, ठीक है। तीसरा टाइप है Kunniyat. Kunniyat किसे कहते हैं? Kunniyat कहते हैं कि अपने माँ बाप या फिर अपने रिश्तेदारों के बिना पर आपको एक स्पेशल नाम से पुकारा जाए, उसी को क्या कहते हैं हम लोग? Kunniyat कहते हैं। जैसे कि ईसा अलैहिस्सलाम को इब्न मरियम भी कहा जा सकता है। क्यों? इब्न का मतलब होता है सन ऑफ, अबू का मतलब होता है फादर ऑफ, और उम का मतलब होता है मदर ऑफ, और बिंत का मतलब होता है डॉटर ऑफ। आप लोग सुने भी होंगे, ज़्यादातर लोग अपने पिताजी को अब्बू ही कहते हैं। क्यों? क्योंकि अब्बू का मतलब होता है फादर ऑफ, मतलब कि पिता। मैं खुद अपने पिताजी को अब्बू ही कहती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अब्बू का मतलब क्या होता है? फादर ऑफ, इब्न का मतलब होता है सन ऑफ। तो ईसा अलैहिस्सलाम को इब्न मरियम भी कहा जाता है। इब्न का मतलब क्या है? सन ऑफ, बेटा। इब्न मरियम यानी कि मरियम का बेटा। तो ईसा अलैहिस्सलाम को उनके नाम के अलावा एक और स्पेशल नाम से पुकारा जाता है इब्न मरियम, यानी कि ये रिश्ता के बिना पर, उनकी माँ से रिश्ता के बिना पर जो है ना ये नाम पुकारा जाता है इब्न मरियम। इसी वजह से इस ख़ास नाम को क्या कहेंगे? Kunniyat कहेंगे, ठीक है ना। इससे ज़ाहिर हो रहा है कि ये जो नाम है उनके अपने रिश्तेदारों के बिना पर रखा गया है, ठीक है, उनकी माँ के रिश्ते के ऊपर रखा गया है, ठीक है ना। उसी तरीके से अबुल कासिम कहा जाता है हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अबुल कासिम भी कहा जाता है, ठीक है। तो अबू का मतलब क्या होता है? अबू का मतलब होता है फादर ऑफ। तो अबुल कासिम यानी कि फादर ऑफ कासिम, यानी कि कासिम के पिता क्या कहलाएंगे? हमारे हुज़ूर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ठीक है ना। यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जो है एक स्पेशल नाम से, मतलब उनके नाम के अलावा एक और स्पेशल नाम, एक और ख़ास नाम से पुकारा जा सकता है अबुल कासिम, ठीक है। और ये नाम रिश्ते के बिना पर रखा गया है, ठीक है। तो अबुल कासिम जो है ना ये भी क्या कहलाएगा? Kunniyat कहलाएगा। उम कुलसुम, उम का मतलब होता है मदर ऑफ, मदर ऑफ कुलसुम, यानी कि कुलसुम की माँ, ठीक है। उसी तरीके से बिंत बिंत बिनते मुबारक, तो बिनते मुबारक का मतलब क्या? बिंत का मतलब होता है डॉटर ऑफ, तो डॉटर ऑफ मुबारक यानी कि मुबारक की बेटी, ठीक है। तो इस तरीके से जिस भी नाम में, देखिए Kunniyat को पहचानने का एक बहुत ही आसान ट्रिक है कि जिस भी नाम में आप लोगों को इब्न दिखाई दे, अबू दिखाई दे, उम दिखाई दे या फिर बिंत दिखाई दे, ये चारों में से कोई भी दिखाई देना जिस नाम में, उसको आप लोगों को डायरेक्ट आंख बंद करके Kunniyat टिक कर देना है। ये है Kunniyat को पहचानने का ट्रिक। अगला टाइप है Takhallus. Takhallus किसे कहते हैं? ये मैं टेंथ ट्वेल्थ क्लास में ऑलरेडी चैप्टर पढ़ाने के दौरान बताई भी होंगी। Takhallus कहते हैं जब शायर हज़रात अप, अपने शायरी में, यानी कि शेर व शायरी लिखने के दौरान जब वो अपने शायरी के लास्ट लाइन में एक स्पेशल यानी कि ख़ास नाम यूज़ करते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? Takhallus कहते हैं। जैसे कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां ग़ालिब का Takhallus है ग़ालिब, यानी कि मिर्ज़ा ग़ालिब का आप लोग शायरी पढ़ेंगे ना तो उनके लास्ट लाइन में आप लोग को ग़ालिब लिखा हुआ देखने को मिलेगा। वो क्या है? उस ये एक ख़ास नाम है जो कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां ग़ालिब लास्ट लाइन में यूज़ करते हैं, जिससे पता चलता है कि शेर व शायरी किसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो मिर्ज़ा ग़ालिब का अगर आप लोग शायरी पढ़ेंगे तो लास्ट लाइन में आप लोगों को ग़ालिब लिखा हुआ देखने को मिलेगा। तो वो ग़ालिब क्या है? Takhallus है, यानी कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां ग़ालिब एक स्पेशल, एक ख़ास नाम अपने शायरी में, शायरी के लास्ट लाइन में यूज़ करते हैं, उसी स्पेशल नाम को क्या कहेंगे? Takhallus. और मिर्ज़ा ग़ालिब का Takhallus क्या है? ग़ालिब। बहुत ही बड़े शायर थे मिर्ज़ा ग़ालिब। उन्हीं का एक बहुत ही खूबसूरत शेर है कि न था कुछ तो खुदा था, कुछ न होता तो खुदा होता। न था कुछ तो खुदा था, कुछ न होता तो खुदा होता, डुबोया मुझको होनी ने, न होता मैं तो क्या होता। ठीक है ना, मतलब कि अपनी गरीबी से बहुत ही ज़्यादा परेशान थे, इनकी आर्थिक स्थिति उनकी इनकी अच्छी नहीं थी। एक वक्त इनका ऐसा भी आ गया था जो कि इनको अपने कपड़े भी बेच देने पड़े थे। ठीक है, बहुत ही इनकी आर्थिक स्थिति ख़राब थी और फिर भी इनको जो है ना शेर व शायरी की दुनिया में इतनी शोहरत हासिल है। इनका खुद का कहना है कि अगर मेरी आर्थिक स्थिति इतनी ख़राब नहीं होती, मैं गरीब नहीं होता, तो मेरा उर्दू शेर व शायरी में जो है ना, मतलब शेर व शायरी की दुनिया में मेरा एक अलग और बड़ा पहचान होता, मुझे और बड़ा ओहदा मिला होता। ठीक है, और उसी तरीके से वली दखनी, वली दखनी का जो है ना Takhallus वली है, यानी कि ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में वली नाम यूज़ करते हैं। उसी तरीके से रासिख अज़ीमाबादी जो है ना, ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में एक स्पेशल, एक ख़ास नाम रासिख यूज़ करते हैं। तो रासिख क्या कहलाएगा? Takhallus कहलाएगा। उसी तरीके से मीर बबर अली अनीस का Takhallus है अनीस, यानी कि ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में अनीस नाम यूज़ करते हैं। उसी तरीके से मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा जो है ना, ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में सौदा यूज़ करते हैं। तो सौदा जो है ना, ये क्या कहलाएगा? Takhallus कहलाएगा। ठीक है, तो ये सभी जो है ना Takhallus के एग्जाम्पल है। पांचवा और आखिरी टाइप है Urf. Urf तो बहुत ही ज़्यादा आसान है समझना, आप लोग सुने भी होंगे Urf. Urf का मतलब ये होता है कि आपका रियल नाम को छोड़कर बचपन से ही लोग जो है ना आपको एक अलग नाम से पुकारते आ रहे हों, एक ख़ास नाम से पुकारते आ रहे हों, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? Urf कहते हैं। आपके में कोई खूबी है या फिर आप में कोई कमी है, उसी के बिना पर बचपन से ही आपके रियल नाम के अलावा एक ख़ास नाम से लोग पुकारते आ रहे हों, उसी को क्या कहते हैं? Urf. जैसे कि मान लीजिए कोई बचपन से ही मीठा बोलता हो, उसके बो, उसके बोली में, उसके आवाज़ में मिठास हो, तो उसको लोग मिट्ठू मिट्ठू बोलने लगते हैं। ठीक है, तो उसका रियल नेम अलग है, लेकिन सभी लोग उसके माता पिता या फिर उसके घर वाले, उसके गांव वाले जो है ना बचपन से ही क्या पुकारने लगते हैं? मिट्ठू। तो वो मिट्ठू से ही फेमस हो जाता है, रियल नाम उसका कुछ और होता है। तो ये क्या कहलाएगा? Urf कहलाएगा। उसी तरीके से कोई बचपन से ही लंबा है तो उसको लंबू लोग पुकारने लगते हैं। कोई मान लीजिए मंगलू भी गांव देहात में पुकारते हैं, मैं सुनी हूँ मंगलू। तो मंगलू मुझे लगता है कि वो इंसान मंगलवार को पैदा हुआ होगा, इसी वजह से उसको मंगलू पुकारते हैं लोग, ये भी हो सकता है। तो मंगलू ये भी एक उर्फ़ी है। पप्पू ये भी एक Urf है। छोटू, कोई बचपन से छोटा है तो छोटू छोटू के नाम से मशहूर हो जाता है, मतलब लोग बचपन से ही छोटू छोटू पुकारने लगते हैं। कोई लंगड़ा है तो लंगड़ा लंगड़ा पुकारने लगते हैं, और उसके बाद से कोई गूंगा है। तो ये सभी नाम जो आपके रियल नाम के अलावा आप में कोई खूबी है या फिर आप में कमी है, तो उसी के बिना पर लोग जो है ना आपको बचपन से ही पुकारते आ रहे हों, उसी को क्या कहते हैं? Urf कहते हैं। ठीक है, आपका कोई Urf है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बता दीजिएगा, मतलब कि आपके रियल नाम के अलावा किसी दूसरे नाम से लोग अगर पुकारते हैं आपको तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दें। ठीक है ना, ज़रा हम भी देखें आप लोगों का क्या क्या Urf है।
तो यहाँ पर हम लोग Ism alam के पांचों टाइप को समझ चुके हैं। अब आप लोग बताइए कि क्या इन पांचों टाइप को अलग से याद करने की ज़रूरत है? आप लोगों को वीडियो को देखने के दौरान ही, देखते ही देखते याद हो गया होगा ये पांचों टाइप, आप लोग के माइंड में ये पांचों टाइप फिट हो चुका होगा। इसी वजह से जब आप लोगों को समझाया जाता है ना, तो उस टॉपिक को दो तीन बार रिपीट करके समझा दिया जाता है ताकि आपको समझ में भी आ जाए और वो टॉपिक, वो चीज़ आप लोग के माइंड में फिट भी हो जाए, याद भी हो जाए, ठीक है ना। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। हमारा मोटिव सिर्फ समझाना नहीं है, समझ लेंगे तो उसके बाद से कुछ देर के बाद जो है आप भूल जाएंगे। और सबसे बड़ी कमी होती है कि स्टूडेंट रिवीजन नहीं करते हैं, जिसकी वजह से जो वो समझे भी रहते हैं, जो पढ़े भी रहते हैं, वो सब कुछ भूल जाते हैं। तो ये नहीं होना चाहिए। आप सभी लोगों के लिए इतना ज़्यादा मेहनत किया जाता है, एक ही बात को दो तीन बार रिपीट करके आपको समझाया जाता है, इस वजह से ताकि आप लोगों को समझ में तो आए ही है और साथ में उस वो टॉपिक याद भी हो जाए, ठीक है। तो आप लोग भी थोड़ा सा मेहनत ज़रूर करें, जो कुछ भी आप लोगों को पढ़ा दिया जा रहा है उसका रिवीजन करते रहें। हर दो तीन दिन पर रिवीजन होना चाहिए ताकि वो चीज़ आप लोग के माइंड से डिलीट ना हो, वो चीज़ आप भूल ना पाएँ। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। आज के इस वीडियो में जो कुछ भी आप लोगों को पढ़ाया गया है, समझ में आया, आप लोगों के माइंड में फिट हुआ है, देन कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। वीडियो को लाइक करें, दबा कर शेयर करें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है ना। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो इसमें टेंशन लेने वाली क्या बात है, आराम से लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, बहुत जल्द इसका अगला वीडियो भी अपलोड होगा। ये तो urdu grammar का सेशन चल ही रहा है और साथ में मैं हिंदी ग्रामर का भी लेकर चल रही हूँ। हिंदी ग्रामर के भी कुछ टॉपिक को पढ़ाया जा चुका है, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो भी आप लोग प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे, वही चैनल के लोगों पर क्लिक करेंगे, होम पेज खुलेगा, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे तो हिंदी ग्रामर न्यू सेशन 2024-25 के नाम से आप लोगों को हिंदी ग्रामर का प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट को खोलेंगे तो वहीं पर जितना भी हिंदी ग्रामर के टॉपिक को पढ़ाया गया है आप लोग को वीडियो अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग हिंदी ग्रामर के टॉपिक को भी ज़रूर पढ़ लें। हिंदी ग्रामर भी इंपॉर्टेंट होता है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के लिए, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।